Hey guys welcome back to my channel once again. So इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Codeforces round 845 rated for Div two का फर्स्ट प्रॉब्लम, जिसका नाम है everybody likes good good arrays. Okay, तो ये बेसिकली क्वेश्चन ग्रीडी का है एंड अगर आपसे ये फाइंड आउट होने में थोड़ा सा मुश्किल हुए तो इस वीडियो को ज़रूर से देख लेना पूरा तक, ठीक है। ओके, तो बट बिफोर डेट अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से Subscribe करना। हम लोग यहाँ पे LeetCode, Codeforces and different algorithm and problem set से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं, ठीक है। ओके, तो क्वेश्चन बहुत सिंपल एंड इस बार कोई कहानी नहीं है इसमें। तो आपको सिंपल क्वेश्चन दिया जा रहा है जहाँ पे स्टेटमेंट ये कह रहा है कि आपके पास एक एरे है और उसको हम गुड तभी कहेंगे जब सारे एडजेसेंट पेयर जो होते हैं, एडजेसेंट एलिमेंट का जो पेयर है वो सब, ठीक है, डिफरेंट पैरिटी के साथ होगा। मीन्स आई ए आई को अगर हम बात करें and A I plus one के कंपेयर में, तो दोनों का जो पैरिटी होगा वो डिफरेंट होगा, वो सारे पेयर के लिए सेम होगा। मीन्स वो चीज़ें वैलिड होनी चाहिए, ये बोल रहा। ओके, तो अगर एक एलिमेंट है तो वो ऑलरेडी वैलिड है, वो गुड एरे का एग्जाम्पल है, ठीक है। अगर एरे गुड नहीं है तो आपके पास क्या है, एक तरह का ऑपरेशन है जिसको आप यूज कर सकते हो। उसमें क्या करना है कि दोनों एलिमेंट को select any pair of adjacent element in both the same parity. अब जो चीज़ें सही है उसको छोड़ना है, जो चीज़ें सेम पैरिटी में है उसके साथ ऑपरेशन करना। तो बेसिकली क्या है, अगर मैं लिख दूँ वन थ्री फाइव सिक्स, ठीक है, सेवन, तो ये दोनों पेयर अगर देखें या इस दोनों पेयर के साथ प्रॉब्लम नहीं है, बट वन थ्री प्रॉब्लम कर रहा है या थ्री फाइव के पेयर में प्रॉब्लम है, तो हमें ऑपरेशन या तो वन थ्री पे लगाना होगा या तो ऑपरेशन हमें फाइव थ्री पे लगाना होगा। हम ऑपरेशन फाइव सिक्स पे लगा ही नहीं सकते क्योंकि दोनों का पैरिटी सेम नहीं है। तो सेम पैरिटी वाले पे ऑपरेशन करना, सेम पैरिटी। पहले मैं बता दूं पैरिटी क्या होता है। पैरिटी बेसिकली एक तरीके से मैं बताऊं, सेट बिट जो फर्स्ट बिट होता है, ठीक है, वो सेट है या नहीं है, ये आपको पूछा जा रहा सिंपली। इसको चेक करने के लिए आप परसेंट टू कर सकते हो, नंबर परसेंट टू, तो वो आपको पैरिटी बता देगा। ओके, तो अब यहाँ पे क्या चीज़ है कि आपको जो ऑपरेशन यूज करने बोला जा रहा है वो मिनिमम से मिनिमम टाइम करना है सच डेट की एरे जो है वो गुड हो जाए। तो मैक्सिमम क्या हो सकता है, मैक्सिमम ये हो सकता है कि आपका N minus one operation add होगा, लाइक, ठीक है, क्योंकि ऑपरेशन क्या बोला जा रहा है कि दोनों एलिमेंट को जो है उसको उठाओ, ठीक है, उसका प्रोडक्ट लो और उन दोनों को डिलीट करो, प्रोडक्ट को लगा दो वहां पे। It means अगर हम बात करें वन इन थ्री का, तो वन थ्री को डिलीट किया और इन दोनों का प्रोडक्ट थ्री लगा दिया, थ्री फाइव सिक्स सेवन हो गया। थ्री फाइव प्रॉब्लम कर रहा, थ्री फाइव को हटाया, फिफ्टीन लगा दिया, तो फिफ्टीन सिक्स सेवन आ गया।
इस तरीके से आपको ऑपरेशन परफॉर्म करते हुए जाना, ठीक है। तो at most N minus one operation लगेंगे, बट एटमोस्ट वो सिचुएशन बेस्ड होगा ऐसा तब, बट आपका जो होगा वो इन लाइक मिनिमम कितना ऑपरेशन लग रहा है वो पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे एक चीज समझो, पहले किसी भी दो इवन नंबर को चूज करो, two and four, let suppose four and eight, कोई भी दो even number, four and fourteen, right. तो ये आपको ऑलवेज एक इवन नंबर देगा, ठीक है। एंड एक ऑड नंबर को आपने उठाया थ्री एंड फिफ्टीन, कुछ भी उठा लिया, तो आपको भी ये, ये चीज़ें आपकी ऑड होते चल जाएगी, ये चीज़ आपका इवन होगा, राइट। तो बेसिकली यहाँ पे क्या आपको पॉइंट नोट करना है कि आपका जो लाइक दो एलिमेंट को डिलीट करने से एक नया एलिमेंट बन रहा है, ठीक है। तो ये, ये जो होगा इससे अगले वाले सिर्फ नेक्स्ट वाले पे आपका डिपेंड है, हर एक एलिमेंट जो है सिर्फ नेक्स्ट पे डिपेंडेंट है। इसका इफेक्ट आपको नेक्स्ट टू नेक्स्ट वाले एलिमेंट पे नहीं दिखेगा, उसके आगे के एलिमेंट पे नहीं दिखेगा, राइट, ठीक है। तो यहाँ से, यहाँ से मुझे पता चलता है कि ये एक ग्रीडी एल्गोरिदम, ग्रीडी पे बेस्ड है। और इसमें सिंपल आपको क्या करना, बहुत सिंपल टाइप का क्वेश्चन, इसको कॉम्प्लिकेटेड करेंगे तो हम लोग लाइक रॉन्ग वे में जाएंगे, डब्ल्यू ए आने वाला है उसमें। सिंपल आपका एक एलिमेंट आया तब तक ठीक है, दूसरा एलिमेंट आया तो अगर ये दोनों सेम पैरिटी का हो गया मीन्स प्रॉब्लम, सेम पैरिटी का हो गया उसी टाइम पे इसको हटाओ, इन दोनों का प्रोडक्ट लो और यहाँ पे लगाओ। और ये चीज़ें हमें बार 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 चेक करते जानी। कमिंग एलिमेंट जो है, नेक्स्ट एलिमेंट जो भी है, उस पर दो ही चीज़ हो सकती है, या तो पिछले वाले एलिमेंट के साथ इसका पैरिटी सेम होगा या डिफरेंट होगा। अगर सेम है तो दोनों को हटाओ, इन दोनों का प्रोडक्ट लो, लगाओ, ठीक है, एंड आगे बढ़ो। अब फिर से नेक्स्ट एलिमेंट आएगा, फिर से वही चीज़ें करनी है। तो एज इट इज आपको जो क्वेश्चन में बोला जा रहा है वो कर रहा जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसका मैं बता दूं कि मैं लॉजिक कैसे समझाऊं, क्योंकि ये एलिमेंट जो पर्टिकुलर एलिमेंट है उसका इफेक्ट सिर्फ I plus one next element पे है, उसके बाद के एलिमेंट पे उसका कोई असर नहीं होने वाला। ये किस पैरिटी का था उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है उसको, ठीक है। तो इस वजह से हम लोग यहाँ पे ग्रीडी कुछ एल्गोरिदम यूज कर रहे हैं। एंड यहाँ पे मैंने इसको यूज किया स्टैक के जरिए, मैंने स्टैक से इसको solve किया। मुझे क्या लगता है कि आपका जो जस्ट कमिंग एलिमेंट है ना ये, तो स्टैक का जो टॉप होगा जस्ट प्रीवियस एलिमेंट को रखे होगा, एंड कमिंग एलिमेंट हमारे पास आ रहा है। हर टाइम पे हमें बस ये दोनों से मतलब है, तो हमने इन दोनों को चेक किया पैरिटी के हिसाब से, अगर ठीक है तो हमने इसको मल्टीप्लाई किया, इसको बाहर किया, पॉप किया, इसको दोनों का प्रोडक्ट लेके इंसर्ट कर दिया। अगर दोनों का पैरिटी सेम नहीं है तो सिंपली इंसर्ट कर दिया। तो मैं आपको कोड भी इसके साथ एक्सप्लेन कर देता हूँ, कोड में भयंकर कुछ जैसा है नहीं, ठीक है। सी एफ वन तो यहाँ पे मैंने पैरिटी का पहले एक सिंपल सा बना लिया है ताकि मुझे उसके लिए कोड इसमें लिखना ना पड़े। एंड इंटर सबसे पहले सारा इनपुट ले लिया, वेक्टर में आपके पास हो गया। फर्स्ट एलिमेंट आपका आ चुका है वेक्टर में। सेकंड एलिमेंट से प्रॉब्लम होगी, गुड होगा या आपका एरे जो होगा वो गुड नहीं होगा, तो हम लोग फर्स्ट एलिमेंट को एज इट इज डाल दिया इसमें। सेकंड एलिमेंट से जब भी एलिमेंट आ रहा है तो दो चीज़ है, या तो पैरिटी सेम होगा या तो नहीं होगा। तो अगर सेम होगा तो हमने टॉप को भी निकाल दिया और टॉप इंटू जो था वो एलिमेंट उसके साथ पुश कर दिया। तो पहले मैंने पॉप कर चुका है इसको, ठीक है। अगर पैरिटी सेम नहीं है तो प्रॉब्लम ही नहीं है, अपना गुड सब जो गुड एरे का जो लाइक प्रॉपर्टीज था वो ठीक है, तो वैलिड होते जा रहा, हम डायरेक्टली इसको पुश किए जा रहे हैं। अब इससे क्या होगा, आपके कुछ कुछ एलिमेंट जो होंगे वो एरे में यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन की वजह से घट जाएंगे। आप चाहो तो यहाँ पे नंबर ऑफ जो आपके ऑपरेशन है वो काउंट कर लो। मैंने उसकी जगह क्या किया, एस डॉट साइज से क्या किया, फाइनल जो आपका नंबर है वो निकल गया और एन में घटा दिया। क्यों? क्योंकि हर एक ऑपरेशन में दो एलिमेंट जा रहा, एक एलिमेंट आ रहा आपके लाइक एरे में, तो उससे क्या हो रहा है, एक एलिमेंट की हर एक ऑपरेशन में एक एलिमेंट की कमी, मीन्स जितने एलिमेंट की कमी होगी उतने नंबर ऑफ ऑपरेशन है। तो मैंने simply n minus n S dot size कर दिया, तो ये चीज़ें भी आपको इस तरीके से मिल चुकी, ठीक है। इसको अगर आप स्टैक से कर रहे हो तो लाइक मुझे ये मतलब अलग टाइप का थोड़ा क्वेश्चन लगा जिसको मैं स्टैक से कर रहा हूँ। बेसिकली स्टैक से हम लोग वो पैरेंथेसिस टाइप का क्वेश्चन ज़्यादा करते हैं, तो अगर आप इसको स्टैक से नहीं किए हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसा, ठीक है। मैंने देखा दूसरों का कोड थोड़ा थोड़ा डिफरेंट ढंग से वो लोग कर रहे हैं, स्टैक का यूज नहीं कर रहे हैं, वेक्टर के साथ ही ट्रेड कर रहे हैं, थोड़ी सी बस वही कंडीशन की चीज़ें हैं, ओके, और कुछ नहीं। इस चीज़ को सेम चीज़ को आप वेक्टर से कर सकते हो, स्टैक डॉट जो पॉप हो रहा तो वहाँ पे वेक्टर डॉट पॉप कर लो, ठीक। तो वो कंटेनर का थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। ओके, सो आई होप कि आपको इसमें क्लियर हो गया होगा, बट स्टिल कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता दो। And question code, Discord server and Topmate service, सबका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर देख लेना, एक्सप्लोर करना। मिलते अगले वीडियो में, टिल now bye bye.